नमस्कार, आज का मेरा ये वीडियो Vedanta लिमिटेड के ऊपर है और साथ ही साथ उन लोगों के लिए है जिनको Vedanta डिविडेंड के लिए बहुत पसंद है, क्योंकि मैंने Vedanta पे जितने भी सवाल आज तक सुने हैं वो सभी ही डिविडेंड्स को लेकर सुने हैं और जिन लोगों को Vedanta पसंद है वो ज़्यादातर डिविडेंड के कारण ही पसंद है। आप लोगों को ये भी पता होना चाहिए कि Vedanta के ऊपर इस समय कंपनी के अनुसार ही करंट सिचुएशन में मैं आपको बता रहा हूँ लगभग 73,800 करोड़ रुपए का डेट है। क्योंकि यहाँ पर सवाल एक ये उत्पन्न हो रहा है कि जब आपकी इक्विटी लगभग डेट में डूबी हुई है तो आप डिविडेंड बांट कैसे रहे हैं, ला कहाँ से रहे हैं और क्यों इतना डिविडेंड बांट रहे हैं, क्या उसका फ़ायदा है? क्योंकि ये आप लोगों को ही समझना ज़रूरी है। कंपनी तो जो कर रही है वो कर रही है, आप उसके शेयर को खरीद रहे हैं। आपके लिए इस चीज़ का जानना बहुत ज़रूरी है, कंपनी के फाइनेंशियल्स को जानना ज़रूरी है, कंपनी के फंडामेंटल्स को जानना ज़रूरी है, कंपनी के अंदर करंट सिचुएशन को जानना ज़रूरी है। क्योंकि Vedanta ने पास्ट के अंदर बहुत कुछ ऐसा किया है जिससे हम क्लियर कट ये कह सकते हैं कि कंपनी ने शेयर फ्रेंडली काफ़ी चीज़ें नहीं की हैं। एक डिविडेंड के लालच में आप शेयर को ले लेते हैं और बाद में फंस जाते हैं, तो वो भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके साथ यही सब चीज़ें दोबारा डिस्कस करने जा रहा हूँ। इससे पहले भी मैं एक बार Vedanta के डिविडेंड को लेकर वीडियो बना चुका हूँ। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जिस समय इस वीडियो को बना रहा हूँ उस समय Vedanta का share price 245 रुपीज़ का है और Vedanta की मार्केट कैप 91,870 करोड़ रुपए की है। जी हाँ, 91,870 करोड़ रुपए की मार्केट कैप मतलब कंपनी के total shares multiply current market price, इसको कहते हैं कंपनी की वैल्यू, औकात अगर हिंदी भाषा में आप कहें। 91,870 करोड़ की मार्केट कैप वाली कंपनी पे टोटल कर्जा 73,480 करोड़ रुपए। आपकी पॉइंट अस्सी परसेंट इक्विटी कर्जे के तले डूबी हुई है। मतलब जो इस समय Vedanta का शेयर 240 रुपये में ले रहा है उसको 200 रुपये का कर्ज भी मिल रहा है उसके साथ। और अगर यहाँ से इक्विटी के रे-, दाम और घटते हैं, जिस तरीके से कंपनी ने अपनी इक्विटी की स्टेक सेल करी है पैसों के लिए, और अगर फर्दर कोई सेलिंग आती है बड़ी, तो अगर 20% कंपनी का दाम और घट जाए तो 200 रुपये के शेयर खरीदने पे 200 रुपये का डेट फ्री में कर्जा 200 रुपये का और आपको मिल जाएगा। तो ये चीज़ पहले तो आपको अपने माइंड में बिठानी होगी। ये मैं आपको इसलिए समझा रहा हूँ कि आप शेयर को इस तरीके से समझिए कि भाई मैंने जो पैसा खर्च करा है मुझे उस पर मिला क्या है, वैल्यू क्या, वैल्यू बाइंग क्या हुई है। लोगों के मन में एक ख्याल ये भी आता होगा कि यार मेटल सेक्टर की कंपनी है, मेटल सेक्टर में तो सभी पर डेट है, टाटा पे भी डेट है, सभी कंपनियों पे डेट है, तो क्या हो गया Vedanta पे भी डेट है। पर आपको एक चीज़ और यहाँ पर देखनी है कि ये डेट तो जो है फिगर जो मैंने आपको बताई तिहत्तर हज़ार चार सौ चौरासी करोड़ रुपए की, ये ग्रॉस डेट है। नेट डेट अगर आप कंपनी का देखें तो fifty nine one ninety two crore net debt है, मतलब जो कि शॉर्ट टर्म डेट है। मेजरली अगर आप देखें तो कंपनी का सत्तर percent debt short term debt है, जो कि कंपनी को आने वाले दो एक सालों के अंदर चुकाना है। आपको अपना मेजर डेट दो सालों के अंदर ही चुकाना है। आपके लिए स्थिति कितनी खतरनाक बन चुकी है कि जो डेट है वो आपने शॉर्ट टर्म का लिया हुआ था, उस डेट का पेइंग समय अब आपके पास है और कंपनी के फिनेंशियल्स लगातार गिर रहे हैं। वो मैं ऐसा कह रहा हूँ, अगर आप कंपनी के पिछले तीन सालों की सेल्स देखें तो लगातार सेल्स डाउन हो रही है, लगातार प्रॉफिट डाउन हो रहा है, लगातार ईपीएस डाउन हो रहा है, सभी चीज़ों में गिरावट है, एबिटा आपका डाउन हो रहा है, मेटल सेक्टर को लेकर पॉजिटिव माहौल बाजार के अंदर वो डाउन हो रहा है, ब्याज दरें बढ़ती जा रही हैं, आपकी कॉस्ट ऑफ फंडिंग लगातार बढ़ती जा रही है। अगर रिसेंटली क्वार्टर में कंपनी की फाइनेंस कॉस्ट देखें तो 2110 करोड़ हो गई है, वो भी लगातार बढ़ती जा रही है। और जैसे जैसे आप लोग देखेंगे कि ये जो ब्याज की जो साइकिल है, जो जिस तरीके से ब्याज दरें बढ़ेंगी, अब वैसे वैसे डेट की कॉस्टिंग बढ़ेगी, तो ये भी कंपनी के लिए इशू अब आगे आता खड़ा हुआ दिखाई दे रहा है। तैंतीस हज़ार आठ सौ नब्बे करोड़ रुपए Vedanta को एफ वाई ट्वेंटी फोर के अंदर चुकाने हैं, जो कि कंपनी का शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशन है इस डेट को चुकाने के लिए। मैं आपको एक छोटा सा इंट्रो ये देता हूँ कि Vedanta को डिविडेंड आता कहाँ से है। जो ये पैसा आया है आपको जो मिलता है, जो बांटा है, वो कहाँ कहाँ से आ रहा है और कहाँ कहाँ जा रहा है। Vedanta की हिंदुस्तान जिंक के अंदर लगभग पैंसठ परसेंट स्टेक है और तीस परसेंट गवर्नमेंट के पास है। Hindustan zinc debt free company है। सरकार की हिस्सेदारी होने के कारण हिंदुस्तान जिंक के पास जितना कैश होता है ज़्यादातर बांट देती है। अब Vedanta ने हिंदुस्तान जिंक के अंदर से प्रमोटर होने के नाते खूब पैसा निकाला और उस पैसे को Vedanta रिसोर्सेज के अंदर ट्रांसफ़र किया डिविडेंड के रूप में।
जिससे कि कंपनी डेट रीपे करे। ठीक है, हिंदुस्तान जिंक अब डिविडेंड बांट बांट के खाली हो चुका है, कंपनी के पास कैश कुछ नहीं है। अब कंपनी के पास जो कमाई होगी उसमें कंपनी आगे डिविडेंड बांटेगी। इसका मतलब ये है कि हिंदुस्तान जिंक ने जो आंख मीच के पिछले साल डिविडेंड बांटा है, आप लिख के ले लीजिए, इस साल वो डिविडेंड नहीं बांट पाएगी। अब Vedanta के अंदर, Vedanta के प्रमोटर के पास Vedanta के लगभग पैंसठ परसेंट शेयर्स हैं। अब उन 65 परसेंट शेयर में से काफ़ी सारे शेयर प्लेज भी होते हैं इनके, ये इनका रेगुलर प्रोसीजर है, प्लेज मतलब गिरवी रखने का। अब अगर कंपनी ने जो डिविडेंड बांटा है Vedanta ने, तो वो भी पैंसठ परसेंट डिविडेंड Vedanta के अंदर ही गया है। उसमें 25 परसेंट या 35 परसेंट भारी लोगों ने Vedanta के अंदर मजा लिया है। उसमें इंस्टीट्यूट भी इन्वेस्टेड हैं जो कि Vedanta का शेयर बहुत पहले के प्राइस पर भी लेके बैठे हैं, तो उन लोगों को तो Vedanta के डिविडेंड का फ़ायदा भी हो रहा है। जिन लोगों ने साढ़े तीन सौ रुपये में Vedanta का शेयर लिया था, अगर सौ रुपये डिविडेंड लिया है तो आज भी उनकी कॉस्टिंग ढाई सौ रुपये की है। शेयर का भाव दो सौ चालीस रुपये, उन्होंने Vedanta के शेयर में कमाया क्या है, ये सवाल भी उनको आपको अपने आप से पूछना चाहिए। अब जो आज की डेट में Vedanta के शेयर को ले रहा है, आगे जैसे जैसे अब कंपनी का डिविडेंड गिरता जा रहा है, अगर आप देखें कि कंपनी कभी भी इतना डिविडेंड रेगुलर नहीं बांट पाई है, हिस्ट्री में भी डिविडेंड जो है अगर एक बार बहुत ज़्यादा बांट दिया उसके बाद डिविडेंड की देने की क्षमता कंपनी की कम होगी, वो तो प्रैक्टिकली हो रही है, तो कम बांटेगी। तो अब जब आपको डिविडेंड भी कम आएगा तो मार्केट भी उसको डिस्काउंट करेगी। तो आप अपने ही पैसे को घर ले जा रहे हैं डिविडेंड के रूप में, आप कमा के कुछ नहीं ला रहे हैं, आपके शेयर की वैल्यू डेप्रिशिएट होगी। फिर मैं आपको Vedanta के अंदर कुछ रॉन्ग प्रैक्टिसेस बताता हूँ जो कंपनी ने रॉन्ग प्रैक्टिसेस करी हैं। हाँ, मैं इनको रॉन्ग प्रैक्टिसेस कहूँगा। कंपनी ने जब अपने शेयर का भाव कोरोना के दौरान नब्बे रुपये का देखा तो कंपनी ने इसको डीलिस्ट कराने का प्रोसीजर डाल दिया। अब डीलिस्ट के दौरान कंपनी ने ये प्लान करा कि हम अपने शेयर को बाजार से उठा लेते हैं और नब्बे रुपये के हिसाब से पेमेंट करके अपना शेयर सारे अपने पास आ जाएंगे और कंपनी का स्ट्रक्चर भी ईजी हो जाएगा, टैक्स से भी बच जाएंगे। काफ़ी उसमें चीज़ें मतलब कंपनी के फेवर में जा रही थी। पर उसके अंदर पिस कौन रहा था? शेयर होल्डर। उस समय अगर एल आई सी इस डीलिस्ट को में ओके कर देता, एल आई सी अड़ंगा ना डालता, आज Vedanta का शेयर आपका उस समय नब्बे रुपये में बिक के ख़त्म हो गया होता है। एल आई सी ने उस समय रिटेल इन्वेस्टरों की जान बचाई। सबसे पहला इस कंपनी के अंदर ये पॉइंट आप नोट करिए, नेगेटिव पॉइंट। दूसरी मुझे इस कंपनी के अंदर ये प्रॉब्लम लगी, इनका तूतीकोरन कॉपर प्लांट, जो कि इतना बड़ा प्लांट और इतना प्रॉफिट देने वाला प्लांट था जो बंद हुआ, उसको कंपनी दोबारा चालू नहीं करा पाई। अब वो क्या कारण है, एनवायरमेंटल इशू बताते हैं, पर मुझे कहीं ना कहीं वो बहुत बड़ा इशू लगता है कि जो प्लांट कंपनी जिस पर फैसला आज तक नहीं ला पाई, उसका शेयर होल्डरों के लिए, शेयर होल्डरों पर उसका बैड इम्पैक्ट रहा। तो वो इशू भी जो है इस कंपनी के साथ सदैव जुड़ा रहा है और आगे भी कुछ से कुछ पार आते हुए दिखाई नहीं देता। तीसरा इस कंपनी के अंदर कमी ये है जो इनका प्लेज और अनप्लेज का जो गेम है, प्लेज करना और अनप्लेज करना, ये मुझे कभी भी इस पूरे ग्रुप के अंदर कभी भी समझ में नहीं आया। आप Vedanta को देख लीजिए, कभी हिंदुस्तान जिंक के अंदर भी सुनने के आता है और स्टरलाइट इंडस्ट्री जो इनकी कंपनी है उसके अंदर भी ये चीज़ें आपको रेगुलर सुनने में मिलेंगी, प्लेज और अनप्लेज। इनका शुरू से ही इस चीज़ को लेकर स्ट्रक्चर जो है बार बार प्लेज और अनप्लेज पे बड़ा फोकस रहता है। फिर चौथा मुझे इशू इस कंपनी के अंदर लगा कि Vedanta की जिंक एसेट्स को हिंदुस्तान जिंक को बेचने की प्रयास करना। आप Vedanta की एसेट हिंदुस्तान जिंक में ट्रांसफ़र करने के चक्कर में हैं ताकि आपको पैसे मिल जाएं और आप उस डेट को रीपे कर देते, तो ये भी गवर्नमेंट ने इसका विरोध किया तो ये रुक पाया। आप Vedanta के एसेट्स जो है हिंदुस्तान जिंक में ट्रांसफ़र करने में लग गए थे डेट के चक्कर में। फिर एक इशू इस कंपनी में ये भी है कि जो गवर्नमेंट के पास हिंदुस्तान जिंक में तीस परसेंट हिस्सेदारी है, कंपनी उस हिस्सेदारी को गवर्नमेंट से लेना चाहती है। अब उससे हिंदुस्तान जिंक का जो डिविडेंड है उस पर कंपनी की नज़र है, तो वो भी बार बार इनकी स्कीम फेल हो जाती है। वो तो शायद चलो कहीं कुछ फ़ायदा भी कर दे कंपनी को, पर वो भी कंपनी उसमें कामयाब नहीं हो पा रही है। एक इशू अभी रिसेंटली आया कि कंपनी की जो फॉक्सकॉन के साथ जो एक चिप के लिए रिलेटेड जो प्लांट की बातचीत चल रही थी वो रद्द हो गई। उसका मुख्य कारण ये बताया जा रहा है कि फॉक्सकॉन Vedanta के डेट को लेकर जो है कंफर्टेबल स्थिति में नहीं था। उनको उस डेट में कहीं ना कहीं कोई चीज़ ऐसी लगी जो उन्होंने इतने बड़े प्लांट को या इतने बड़े प्रोजेक्ट को रद्द कर दिया। उनको लोगों को समझने में जब ये चीज़ क्लियर कट आ रही है तो ये कहीं ना कहीं छोटे शेयर होल्डर के लिए एक अलार्म भी था कि फॉक्सकॉन जिस तरीके से एग्जिट हुआ अपने उस प्रोजेक्ट को लेकर, वो भी, और जबकि इतने पॉजिटिव माहौल में जिसको गवर्नमेंट भी पुश कर रही है, तो वो भी एक अलार्मिंग सिचुएशन है। रिसेंटली जो कल न्यूज़ आई है उसमें अपनी इक्विटी का सौदा कर लिया, चार परसेंट प्रमोटर ने अपनी स्टेक बेच दी। कंपनी ने चार परसेंट हिस्सेदारी दो सौ सत्तावन रुपये के भाव पर कल बेच दी है। अब प्रमोटर की होल्डिंग भी घटनी स्टार्ट हो गई, पैसा आए कहाँ से फाइनली। चलिए ये सब तो हो गया। अब कंपनी के लिए फ्यूचर में है क्या, शेयर होल्डर जो खरीदना चाह रहे हैं अब उनको समझिए। मैं बिल्कुल भी ये नहीं कह रहा हूँ कि Vedanta डेट रीपे नहीं कर पाएगा, क्योंकि कंपनी के पास स्कीम बहुत है। कंपनी अपने डेट को रिफाइनेंसिंग कराने के भी चक्कर में, अब उस रिफाइनेंसिंग का क्या इंपैक्ट पड़ सकता है वो आपको बहुत समझना जरूरी है। रिफाइनेंसिंग मतलब जो आपने डेट ले रखा है उसको रिफाइनेंस करेंगे।
तो ये चीज़ें हैं, कंपनी के पास स्कीम बहुत हैं, डेट चुकाने के कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ साधन हैं। किसी को स्टेक बेचेंगे, किसी के साथ कोई वो करेंगे किसी, तो मैं वो बात नहीं कह रहा हूँ कि डेट नहीं पे कर पाएंगे, पर डेट पे करने में कंपनी के पसीने छूट जाएंगे, इस चीज़ की गारंटी है, और छूट रहे हैं, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता, क्योंकि कंपनी का प्रॉफिट घट रहा है। आप कंपनी के जाकर सेल्स और उसके प्रॉफिट के में देखिए, क्वार्टर दर क्वार्टर अब सेल्स और प्रॉफिट गिर रहा है। उसमें कंपनी का इशू नहीं है, उसमें सेक्टर का इशू है। तो जब आपका प्रॉफिट घटेगा तो आप डेट कहाँ से लाएंगे? आपके बाहर के रास्ते धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं। मार्केट समझ रहा है कि Vedanta को डेट देना है तो वो तेज़ भाव पे देना पड़ेगा। कंपनी की फाइनेंस कॉस्ट बढ़ रही है, रीफाइनेंसिंग करने से और फाइनेंस कॉस्ट बढ़ेगी। वो प्रेशर कहाँ पर आएगा? वो प्रेशर कंपनी के शेयर पर आएगा और बाजार इस चीज़ को डिस्काउंट करेगा। कहने का मतलब Vedanta के शेयर में आने वाले समय में रेट घट सकता है। Vedanta के शेयर में डिविडेंड के मज़े उन लोगों ने लिए हैं जो Vedanta के शेयर को कोरोना के टाइम पे जब उसका भाव नब्बे सत्तर रुपये तक पहुंचा था उस समय उठा लिया जिन्होंने, उन लोगों को तो डिविडेंड उसके बाद इतना मिल गया है कि उनकी कॉस्टिंग निकल गई है, अब उनका शेयर फ्री में पड़ा है, वो बढ़ गए उनके पैसे हर तरीके से। अब कंपनी में जो कुछ हो रहा है वो देखते रहेंगे उसको, पर आपको इस भाव पे Vedanta के अंदर कुछ नहीं मिलेगा। तो मेरा आप लोगों को सिर्फ इतना सा ही कहना था इस वीडियो के माध्यम से कि Vedanta के स्ट्रक्चर को समझिए, जो कि मैंने आपको समझाने में इस वीडियो में आपकी मदद की है। उम्मीद करता हूँ Vedanta को आप लेकर आपके काफ़ी डाउट्स क्लियर हुए होंगे, और आगे भी अगर Vedanta को लेकर कोई न्यूज़ आएगी तो मैं फिर वीडियो बनाऊंगा। वीडियो अच्छी लगे तो भाई लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नमस्कार।